तो लीजिए आपका स्वागत है एक बार फिर से NR STUDY YouTube channel में। Now we are going to learn about Rajasthan mind map with geographical sources with explanations. मतलब आज हम बात करने वाले हैं थोड़ी हटके, जिसमें राजस्थान MIND MAP के द्वारा आपको ज्योग्राफिकल सोर्सेस इंक्लूड करके उसको एक्सप्लेन किया जाएगा। इसका पहला टॉपिक हम उठाएंगे तो आपको इसके बारे में बताएंगे कि ये जो हम जितने भी टॉपिक आगे लेके आएंगे वो सारे MIND MAP के थ्रू होंगे, उसमें आपको पूरा पूरा AXPLANATION होगा, वो पूरा का पूरा AXPLANATION आपको MIND MAP के थ्रू समझाया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला वीडियो जो राजस्थान ज्योग्राफी से संबंधित है, how to made Rajasthan. अभी हमें ये पता होना चाहिए राजस्थान का मैप कैसे बना था या राजस्थान कैसे बना था। ये सभी को पता है कि राजस्थान का एकीकरण हुआ था। जो एकीकरण स्टार्ट हुआ था 17 मार्च 1948 को स्टार्ट हुआ था, जो पहला मत्स्य संघ था और अंतिम संघ था जो राजस्थान संघ के नाम से जाना जाता है, यानी संयुक्त राजस्थान संघ के नाम से जाना जाता है, जो 1 नवंबर 1956 को लास्ट था। ये टोटल 7 पार्ट्स में बांटा गया था, मतलब 7 पार्ट्स के अंदर ये हुआ था। तो चलिए उस टाइम की ये भी बात पता है कि उस टाइम आपके पास 19 देसी रियासतें थी, 3 ठिकाने थे जिसमें लावा होता है, लावा नाम का ठिकाना था, कुशलगढ़ था और नीमराना था। नीमराना अलवर की एक तहसील है। और एक और था जो केंद्र शासित प्रदेश था, जिसमें से था ये अजमेर मेवाड़ा का क्षेत्र था, जहां पर केंद्र शासित प्रदेश स्थापित था। तो ये देखिए आपके सामने मैप आ चुका है। इसके अंदर ये बताया गया है कि सारे के सारे मैप के थ्रू आपको समझाए गए हैं कि राजस्थान का एकीकरण कब स्टार्ट हुआ था। 18 मार्च 1948 को स्टार्ट हुआ था और अंतिम था जो 1 नवंबर 1956 को खत्म हो गया था। तो इसमें पहला चरण आपको पता है मत्स्य संघ है, दूसरा चरण है जो पूर्व राजस्थान संघ है, तीसरा चरण राजस्थान संयुक्त राजस्थान, चौथा चरण वृहत राजस्थान, पंचम चरण संयुक्त वृहत राजस्थान, षष्ठम चरण राजस्थान संघ और सप्तम चरण है जो राजस्थान के नाम से जाना जाता है, जो संपूर्ण राजस्थान। ये पूरा राजस्थान कौन से चरण में बना था? इस लास्ट चरण के अंदर बना था, जो 1 नवंबर 1956 को बना था। कब? 1 नवंबर 1956 को बना था। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं चरणों के मामले में। पहला चरण आता है आपको एकीकरण के रूप में। पहला चरण लेते हैं हम एकीकरण के रूप में मत्स्य संघ। मत्स्य संघ के बारे में बात करें तो ये पहला चरण कब हुआ था? 17 मार्च 1948, यानी 17 मार्च 1948 को ये पहला चरण हुआ था, जिसके अंदर आपको मैप के माध्यम से ये बताया गया है कि अलवर तहसील थी, मतलब अलवर ठिकाना था, भरतपुर था, करौली था और धौलपुर था। ये चार ऐसे क्षेत्र थे जिनको इसमें शामिल किया गया था, जिन्हें कहाँ से उठाया गया था? राजस्थान के पूर्वी क्षेत्र में से उठाया गया था।
ठीक है, ये पूरे क्षेत्र में से उठाया गया था। इसमें हमने पढ़ लिया कि अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और एक देसी ठिकाना भी था नीमराणा जो अलवर क्षेत्र में आता है। अभी आपको ये पता होना चाहिए इसकी राजधानी क्या थी। इसकी राजधानी थी, इसकी राजधानी बनाई गई थी अलवर बनाई गई थी। इसके उद्घाटनकर्ता थे एन वी गाडगिल थे, प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत थे जो प्रॉपर अलवर से ही थे। इसके राज प्रमुख थे उदयभान सिंह, उदयभान सिंह जो धौलपुर के शासक थे और इनका नामकरण किया था, मत्स्य संघ का नामकरण किया था के एम मुंशी के द्वारा मत्स्य संघ का नामकरण किया गया था। तो चलिए अगले संघ की ओर देखते हैं। ये हो गया आपके मत्स्य संघ, ये आप मैप के माध्यम से पढ़ सकते हैं। ये पूरी क्षेत्र में अलवर आता है, ये पूरी क्षेत्र में आपके अलवर आ गया, हम्म, ये फिर भरतपुर आ गया इधर, और फिर करौली आ गया और इधर धौलपुर आ गया। फिर सेकंड चरण की ओर चलते हैं तो देखते हैं कि सेकंड चरण आता है आपके पूर्व राजस्थान संघ। पूर्व राजस्थान संघ के बारे में पढ़ने से पहले हम बता दें कि ये जो स्टार ये हुआ था संघ, मतलब जो राजस्थान संघ पूर्व राजस्थान संघ हुआ था जो 25 मार्च 1948 को हुआ था। ये आपके था जो यानी दक्षिण पूर्वी एरिया के क्षेत्रों में ये से क्षेत्र उठाए गए थे, जो मतलब जो कोटा झालावाड़ वो वाले क्षेत्र ना, उन क्षेत्रों को इसमें इससे उठाया गया था, जिसमें ये सारे थे। कौन कौन से एरिया थे हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं। इसमें सम्मिलित जो रियासतें ठिकाने कौन थी, टोंक थी, ये ठिकाना लावा का था, बूंदी, कोटा, झालावाड़, शाहगढ़, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और ठिकाना था कुशलगढ़ और किशनगढ़। ये सारे यहाँ पर इसमें सम्मिलित किए गए थे। फिर इसके उद्घाटनकर्ता की ओर चलते हैं तो वही थे एन वी गाडगिल, जो अपने इसके इसके थे, किसके, मत्स्य संघ के थे। और इसके प्रधानमंत्री थे गोकुल लाल ओसावा जो शाहपुरा से थे, राज प्रमुख थे भीम सिंह जो कोटा प्रमुख थे, और उपराज प्रमुख थे बहादुर सिंह बूंदी, जो बहादुर सिंह थे जो बूंदी से थे। ये देखिए आपके ये आ गया लावा ठिकाना, यहाँ पर किशनगढ़ आ गया, यहाँ पर टोंक आ गया, ये ये बूंदी, ये कोटा आ गया, ये आपके झालावाड़ आ गया, ये वाला क्षेत्र, ये कुशलगढ़ ठिकाना आ गया, ये डूंगरपुर का एरिया आ गया और ये वाला प्रतापगढ़ का क्षेत्र आ गया, यानी ये प्रतापगढ़ का क्षेत्र आ गया, ये चित्तौड़गढ़ का क्षेत्र वैसे। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए अगले चरण की ओर बढ़ते हैं। अगला चरण आपके हुआ था संयुक्त राजस्थान संघ। संयुक्त राजस्थान संघ हुआ था जो तीसरा चरण था। इस चरण को कब मतलब अप्लाई किया गया था, 18 अप्रैल 1948 को ये अप्लाई किया गया था। इसमें सम्मिलित रियासत कौन सी थी, उदयपुर रियासत थी, सबसे महत्वपूर्ण यही थी। राजधानी, अब उदयपुर रियासत अकेली को शामिल किया गया था और राजधानी भी वही होनी है। और इसके उद्घाटनकर्ता पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा, राज प्रमुख भूपाल सिंह और उपराज प्रमुख वही भीम सिंह कोटा के थे।
अब इसमें ये आप MAPING के थ्रू देख लेते हैं कि जो उदयपुर रियासत थी उसको शामिल किया गया था। अभी देखिए बाकी का पूरा तो संघ आ चुका है, ये कौन सा संघ में आ चुका है आपके? पूर्व राजस्थान संघ में आ चुका है, लेकिन एक पीछे बच गया था, तो इसको उठा के हमने संयुक्त, ये पूर्व राजस्थान संयुक्त राजस्थान संघ के अंदर शामिल किया गया। ये पूरा का पूरा एरिया जो उदयपुर का एरिया आपको मैप के अंदर शो हो रहा है ना, वो इस संयुक्त राजस्थान संघ के अंदर शामिल किया गया था। चलिए चौथे चरण की ओर चलते हैं, देखते हैं कि चौथा चरण कौन सा था। चौथा चरण आपको देख लिया है कि बृहत राजस्थान संघ का नाम का चरण था, जो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। इसमें सम्मिलित रियासतें कौन कौन सी थी? एक तो संयुक्त राजस्थान जो तीसरा चरण था वो आया था, फिर जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर रियासत इसमें शामिल कर ली गई थी। अब इसकी राजधानी की बात आती है तो राजधानी की बात हम कहें तो राजधानी वही थी जो अभी प्रेजेंट टाइम की राजधानी है, यानी जयपुर। उद्घाटनकर्ता अपने थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री जो जयपुर से थे, महाराज प्रमुख भोपाल सिंह, राज प्रमुख मान सिंह द्वितीय और उपराज प्रमुख वही भीम सिंह थे कोटा से, जो संयुक्त राजस्थान के अध्यक्ष अध्यक्ष थे ना, यानी उपराज प्रमुख थे वही इसके। ये देखिए आपको मैप मैप में दिखाई दे रहा होगा ये क्षेत्र जो यहाँ से उठाया गया है, इसमें जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर और जयपुर। ये जो संयुक्त राजस्थान जो ये वाला एरिया ना, इस क्षेत्र मतलब ये संयुक्त राजस्थान है ना, इस क्षेत्र के अंदर ये शामिल किया गया था ये सारे एरिया को। चलिए अगले चरण की ओर बढ़ते हैं। अगला चरण पांचवा चरण था कि संयुक्त वृहत राजस्थान। इसकी स्थापना 15 मई उन्नीस सौ उनचास को की गई थी। इसमें सम्मिलित रियासतें कौन सी थी? एक तो वृहत राजस्थान और मत्स्य संघ, यानी ये पहला था आपके पहला पहला चरण ये था ये, और ये था आपके चौथा चरण वृहद राजस्थान। ये देखिए वृहद राजस्थान, यानी पहले और चौथे चरण को, यानी चौथे और पहले चरण को शामिल करके कौन सा चरण बनाया गया था? संयुक्त वृहद राजस्थान नाम का चरण बनाया गया था। इसकी राजधानी जयपुर ही रखी गई। इसमें रियासतें कौन सी थी? वृहद राजस्थान और मत्स्य संघ, ये दोनों दो संघ थे, पहला और चौथा संघ था, ये दोनों को इसमें पांचवें में सम्मिलित कर लिया गया था। इसके प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री थे, उपरा मतलब राज प्रमुख थे मानसिंह द्वितीय थे। चलिए इसमें भी देख लेते हैं कौन सा था। ये सारा एरिया तो आ चुका है, ये सारे बीकानेर, जोधपुर, उदयपुर, ये सारे क्षेत्र आ चुके हैं, अब इसमें सम्मिलित हो चुके हैं। अब बचा यही कि आपका मत्स्य संघ ये वाला एरिया था और ये वाला वृहद राजस्थान वाला एरिया था, इन दोनों को सम्मिलित करके आपका कौन सा एरिया बना गया, बना दिया गया था? संयुक्त वहद राजस्थान, ठीक है। चलिए अगले चरण की ओर बढ़ते हैं। अगला चरण है आपके राजस्थान संघ। इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी। इसमें रियासतें कौन सी थी? एक तो संयुक्त वहद राजस्थान यानी जो आपका पांचवा चरण था वो, और सिरोही राजस्थान में सम्मिलित कर लिया गया था। जो आबू क्षेत्र है यानी सिरोही है उसको अपने राजस्थान के अंदर सम्मिलित किया कर लिया गया था। इस सिरोही के लिए स्पेशली ये चरण किया गया था जिसका नाम राजस्थान संघ पड़ा था। आज ही के दिन इस भौगोलिक क्षेत्र को आधिकारिक नाम राजस्थान नाम मिला था। 26 जनवरी 1950 के दिन ही राजस्थान नाम मिला था राजस्थान को। इससे पहले राजपूताना या रायताना आदि नामों से पुकारा जाता था। इसकी राजधानी जयपुर थी। इनके मुख्यमंत्री थे हीरालाल शास्त्री थे, राजप्रमुख थे मानसिंह द्वितीय जो जयपुर निवासी थे। अब चलते हैं अपने अंतिम चरण। अंतिम चरण यानी यह यह बात कहें तो जो प्रेजेंट टाइम का जो राजस्थान आपके सामने दिख रहा है उस चरण को लाने में इस चरण का महत्वपूर्ण योगदान है। चलिए देखते हैं। लास्ट चरण था 26 जनवरी, ये तो हो गया था, ये पिछला चरण था, मतलब ये हो गया आपके सिरों को सम्मिलित कर दिया। लास्ट चरण था ये आपके राजस्थान का 1 नवंबर 1956 को आता। जो प्रेजेंट टाइम में आपको जो राजस्थान का नक्शा या जो आप राजस्थान देखते हैं उसको लाने में इसका महत्वपूर्ण योगदान था। इसके अंदर आपको अजमेर मेरवाड़ा जो केंद्र शासित केंद्र शासित प्रदेश था, आबू देलवाड़ा और मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले का एक सुनील टप्पा गांव राजस्थान में सम्मिलित कर लिए गए थे। इसके बाद सिरोंज उपखंड मध्य प्रदेश को दिया गया था, यानी सुनील टप्पा गांव तो अपने राजस्थान में सम्मिलित कर लिया गया और जो सिरोंज उपखंड था उसे एमपी को दे दिया गया था। राजधानी जयपुर, मुख्यमंत्री थे श्री मोहनलाल सुखाड़िया थे और प्रथम राज्यपाल बने थे। आपका ये जीके का क्वेश्चन है कि प्रथम इसके राज्यपाल कौन थे? श्री गुरुमुख निहाल सिंह। ये रहा आपका अंतिम चरण था, ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया। ये अंतिम चरण था जिसमें आपको ये अजमेर इसमें मिला लिया गया था। अभी प्रेजेंट टाइम का ये जो राजस्थान है ये यहीं पर अपने ऐड किया गया था, जो कब आया था इसका अस्तित्व तो फर्स्ट नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। चलिए ये बात हुई आपके एकीकरण के बारे में। अदरवाइज आपको ये पीडीएफ कंटेंट जो आपने ये जो नोट्स देखे हैं आपको चाहिए, आपको उपलब्ध कराने हैं तो आप हमारे नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में दिए गए TELEGRAM ग्रुप में आप ज्वाइन हो सकते हैं, वहां से इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे ऐसे नए वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे channel NR STUDY and TRICK GURU को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, इस वीडियो पर आप जैसा भी आपके सामने कमेंट है कमेंट कीजिए।